मुख्यमंत्री योगी ने कहा कि प्रदेश सरकार ने चित्रकूट, नैमिषारण्य सहित प्रदेश के धार्मिक महत्व वाले स्थानों के विकास के लिए बजट का ऐलान किया है। 2025 में होने वाला महाकुंभ कुंभ मेला 2020 से भी अच्छा हो, इसके लिए भी प्रदेश सरकार ने बजट में प्रावधान किया है। उन्होंने कहा कि हम जाति और धर्म देखकर काम नहीं करते हैं, यही राम राज्य है। मुख्यमंत्री योगी विधानसभा में प्रदेश सरकार द्वारा 5 फरवरी को वित्त वर्ष 2024-25 के लिए पेश किए गए बजट पर बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि यूपी सरकार इस बार का बजट अब तक का सबसे बड़ा बजट है। बजट का आकार सात लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपए है। ये बजट प्रदेश की 25 करोड़ जनता के आकार को देखते हुए उनके जीवन स्तर को उठाने के संकल्प के साथ प्रस्तुत किया गया है। सभी जानते हैं कि आज़ादी के बाद से 2017 तक यूपी की जीडीपी 12 से 13 लाख करोड़ थी, पर मात्र सात वर्षों में आज प्रदेश की अर्थव्यवस्था दो गुनी हो गई है। कोरोना जैसी महामारी का सामना करने के बाद भी यूपी की अर्थव्यवस्था देश में दूसरे स्थान पर आ गई है। मुख्यमंत्री योगी ने कहा कि प्रदेश में प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि हुई है, ऑनलाइन लेन देन बढ़ा है, प्रदेश में निवेश का माहौल बढ़ा है। यही कारण है कि 19 फरवरी को हम 10 लाख रुपए की निवेश परियोजनाओं का भूमि पूजन करने जा रहे हैं। यही कारण है कि प्रदेश में बेरोजगारी की दर अब दो प्रतिशत आ गई है। उन्होंने पूर्ववर्ती सपा सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि पहले की सरकारों में कोई विजन नहीं था, इसलिए प्रदेश बीमारू राज्य की सूची में आता था, पर हमने यूपी को अब देश की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बना दिया है। भारत की अर्थव्यवस्था दुनिया में पांचवें नंबर की अर्थव्यवस्था हो गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के तीसरे कार्यकाल में देश की अर्थव्यवस्था विश्व में तीसरे नंबर पर आ जाएगी। उन्होंने नेता प्रतिपक्ष अखिलेश यादव के आरोप की सरकार हर बार प्रदेश का सबसे बड़ा बजट प्रस्तुत करती है, पर उसे खर्च नहीं कर पाती है। इस पर नेता सदन योगी आदित्यनाथ ने जवाब देते हुए कहा कि नेता प्रतिपक्ष दिसंबर 2023 के आंकड़े प्रस्तुत कर रहे थे, जबकि बजट तो मार्च 2024 तक का है। अपने भाषण के प्रारंभ में मुख्यमंत्री योगी ने चौधरी चरण सिंह, लाल कृष्ण आडवाणी, कृषि वैज्ञानिक एम एस स्वामीनाथन और पीवी नरसिम्हा राव को भारत रत्न दिए जाने का स्वागत किया और उनके योगदान को याद किया।